नमस्कार दोस्तो, फैंटेसी के पार्ट साला, ये जो कारेकरम है मैं शुरू कर रहा हूँ, कारेकरम कहूँ चाहे आप जो कहूँ, एक सीरीज है, पार्ट है, ताकि आप सब ही लोग खुद से टीम बनाने की कॉंसेप्ट को समझ सको, इस वीडियो को आखिर तक आप लोग ज बताऊंगा कि बैटिंग पीच पर स्कोरिंग पैटन तो मैंने बता दिया, लेकिन किस तरह के बैट्समें जो है, वो ज्यादा अच्छे खेलते हैं, इसके उपर फोकस करूँगा, फिर तीसरी वीडियो आएगी, जिसमें आपको मैं ये बताऊंगा कि बैटिंग पीच के पर किस तरह के जो बॉलर्स होते हैं, वो सबसे जादा जो है, हमें फैंटसी के पोइंट्स देगे, यानि कि जो कुछ भी बताऊंगा, वो फैंटसी के पोइंट के सिस्टम के अधार पर बताऊंगा, तो एक एक बात, जहां भी मैं गलत रहूँगा, आप लोग मुझे कमे देखते हैं कि बैटिंग पीच के उपर किस तरीके से सारी सिस्टम जो है, वो बनते हैं, स्कोरिंग पैटन किस तरीके से बनता है, अगर आप ये समझ लिए, तो आप ये समझ लो, कि कम से कम 50% आप ये पता कर लोगे, कि आपको टीम की कॉम्बेनेशन क्या रखनी है, टीम का पैटन क्या रखना है, टीम किस फॉर्मेट से आपको बनाना है, आए चलते हैं सिधा स्क्रिन पर, देखें बैटिंग पीच, फैंटसी क्रिकेट, ठीक है, बैटिंग पीच, जेनरली जो होता है, बतलब हम पीच देखकर पता कर सकते हैं, हाला कि बैटिंग पीच भी किस तरीके से होते हैं, इसके उपर भी अलड़ी एक वीडियो बहुत पहले में बना चुका हूँ, लेकिन बैटिंग पीच के उपर किस तरीके से सेनारियो बदलने वाले हैं, आपको सबसे पहले स्कोरिंग पैटन बताऊंगा, क्योंकि जब बैटिंग फ्रेंडली बताया जा तो वहाँ पर क्या हो सकता है, क्या क्या हो सकता है, किस किस कंडिशन में स्कोरिंग पैटन चलते हैं, सबसे पहले हम फोकस करेंगे, देखें, एक हाई स्कोरिंग पावर प्ले होता है, सबसे पहला जो पोईंट होगा, वो यह होगा, कि हाई स्कोरिंग पावर प्ले होता है यानि कि runs in the power play यानि 0 से 6 over के बीच में मैंने हिंदी में हर एक चीज लिखा है ताकि आपको आप screenshot भी ले सको और आप इस चीज़ को अच्छे तरीके से समझ भी सको batting pitches पर power play के दौरान काफी fast scoring होती है teams अकसर 50 से 70 runs या उससे ज़्यादा power play में बना लेती है example 60 से मतलब 60 run बना दिया 6 over के अंदर कोई wicket नहीं गीरा या फिर यह हो सकता है कि 65 run बने और एक wicket गीरा 6 over में इस तरीके से conditions जो है वो देखे जाते हैं यानि कि बहुत ही fast तरीके से यहाँ पर game होता है हो सकता है कि वहाँ पर कोई wicket ना गीरे या हो सकता है कि एक wicket गीर जाए यह एक condition होगा अब इस case में आपको क्या लगता है इस case में आपको एक चीज तो समझ में आ गई कि 60 run बनता है power play में और 65 run बनता है तो कम से कम जोनों opener जो हैं जो दोनों opener batsmen हैं वो आपके dream team में आ सकते हैं यह बात तो आप समझ गया होंगे देखिए हमें focus कहां करना है सबसे पहले हमें focus करना चाहिए जब भी हम cricket में team तयार करते हैं तो हमारा सबसे पहला focus यह होना चाहिए कि हमारे जो 11 player चूनके निकालते हैं कम से कम पहले वो dream team में आ जाए मैंने देखा है 99% लोग captaincy के पीछे भागते हैं कि captain कौन होगा उन लोगों को मैं यही कहना चाहता हूँ कि captain भले ही आपका सबसे ज़्यादा points दे दे लेकिन उसके बावजूद भी आप करोड रूपे नहीं जीत पाएंगे जब तक कि आपके dream team में कम से कम 10 player DT ना बने हो कल के match में एक भाई ने नाम मुझे नहीं आ रहा है इस चौधरी करके कोई है उन्होंने मुझे instagram पर एक अपनी post भेजी आलागे call भी कर रहे है तो उन्होंने मुझे भेजा अपनी photos जिसमें 11 के 11 player DT थे समझियेगा बात को इन्होंने Cameron Green को captain बनाया वो भी okay है लेकिन थोड़ी सी mistake होई और वो क्या था कि Mitchell Mars को उन्होंने VC बनाया था जो कि सबसे कम point दिया था तो समझने मेरे कहने का मतलब कि कहीं न कहीं 11 player DT थे तो वो अच्छे खासे amount जीते तो सबसे पहला focus होना चाहिए कि आपके 11 player जो है वो DT बनकर बाहर निकले तो इसके लिए आपको शुरू से इन systems को समझना पड़ेगा कि अगर 60 run बनता है या एक बिकेट गिर जाता है power play में तो कम से कम दोनों opener में से एक opener तो ऐसा जरूर होगा जो DT बनकर जाए हो सकता है ऐसा कि 34 run पर एक बिकेट गिर जाए एक जो batsman है वो 20 run खेले और 14 run पर out हो जाए तो ये dream team से बाहर हो गया लेकिन जो दूसरा है वो भी तवर तोड़ खेले तो फिर दोनों के दोनों DT बने समझ गया तो ये एक condition जो है power play में होता है कि runs जो है वो fast बनते हैं या तो 7 run या 70 run 80 run भी हो जाते हैं 100 run भी हो सकते हैं कुछ नहीं कह सकते scoring जब high होता है batting pitch पर तो high होता है अब हम आए थोड़ा सा देखते हैं कि steady build up with acceleration यानि कि अब क्या होगा कि जब power play में अच्छे खासे run लग चुके हैं तो acceleration जानते हैं आप लोग बाइक चलाते हैं तो accelerator देते हैं ताकि गाड़ी और तेजी से भागे तो same condition यहाँ पे भी होता है कि steady build up with acceleration यानि कि middle overs में 7 से 15 over के 20 में क्या होगा कि middle overs में teams थोड़ा सा cautious approach ले सकती है तिके especially अगर उ अच्छा score कर लिया है तो उस rhythm को वो लोग बना कर रखेंगे और आगे उसको और तेजी से ले कर जाएंगे यानि कि वो थोड़ा सा especially acceleration देंगे लेकिन batsman जो है generally strike rotation और occasional boundaries यानि कि हर over में कम से कम एक boundaries लगा देंगे या तो छक्का हो या चौका हो फिर single double लेते रहेंगे strike rotate करते रहेंगे ठीके और उन पर उनका जो है focus करते हैं ज़्यादा तर कि occasional boundaries हो और generally strike rotation जो होता है वो सबसे important हो जाता है उस case में यानि कि मान लेते हैं कि 7 से 15 over के बीच में 100 run पर 1 wicket होगा या 120 run पर 2 wicket होगा 12 से 13 over के बीच में अब क्या होगा acceleration phase फिर से वापस आएगा उसमें होगा 14 से 15 over के बीच में ठीके 14 से 15 over के बाद batting team typically accelerate करने की कोशिश करेगी जो score में sharp increase lead करेगा sharp increase lead करेगा मतलब की जब यहां तक आप समझना जब 12 से 13 over तक कोई team 120 run बना दी है तो बाकी के 6 over, 7 over, 5 over जो बचता है उसमें कोशिश यह होती है कि यह score जो है 180 plus जाए तो यह एक condition होता है कि हमारा जो team है वो उसमें किस तरीके से players को चुनने है अगर हम यह मानते हैं कि 100 run तक एक wicket गिरता है यानि कि यह definitely तैय है कि दोनों opener में से कोई एक opener या फिर top 3 batsmen में से कोई 2 batsmen जो है वो आपको 100% अच्छा खेल कर जाएंगे, dream team में जाएंगे, इसकी possibility सबसे जादा होती है, तो आपको उसी तरीके से team की formation तयार करनी है, देखे अभी आपको अगर कुछ समझ में नहीं आएगा, तो tension नहीं लेना, आगे आप जैसे ज फुड़ा सा आगे बढ़ते हैं, अब क्या हो सकता है, कि date over में explosion होगा, ठीक है, मैंने आपको power play से लेके 20 over तक की चीजे बता दिया, यानि कि 15-16 over तक, अब क्या होगा, ठीक है, कि 16 से लेके 20 over के बीच में date over explosion, explosion मतलब होता है धमा का, simple सा, धमा का, यानि कि date over में batsman का intention maximum runs बनाना होता है, और या phase सबसे aggressive scoring phase होता है, यानि कि example के तोर पे runs per over 12-15 run per over या फिर उससे ज़्यादा score हो सकता है, यानि कि last के 4 over में आप देखे होगे, example के तोर पे कि एक team जो है last के 4 over में 50-70 run बना दिया, ठीक है, resulting the final score is 182-200, यानि कि आप बात में समझ में आ गई, कि run बनते हैं, वो किस-किस condition में बनते हैं, मैं इसके उपर focus कर रहा हूँ, ठीक है, कि run किस-किस condition में बन सकते हैं, अब इस condition में आपको इतना समझ में आ गया होगा, कि आपको batsman किस तरीके से चुनने हैं, ठीक है, यानि कि 50-60 run यानि डेथ में बना, यानि कि एक बात तो तो या तो power play वाला batsman, opening batsman ही अच्छा खेल कर गया, या 3 और 4 नंबर का जो batsman है, वो बहुत तगड़ा खेल कर जाएगा, तब जाकर ये scenario जो है, वो complete होता है, ठीक है, अब चलिए हम लोग बात करते हैं आगे, फिर देखते हैं कि century partnership और a big individual score, मतलब कि ऐसा भी होता है, कई बा power play के जो batsman है, वो 1500 run तक खेलते चले गए, या फिर ये भी हो सकता है, मैं आपको पढ़कर दिखाता हूँ, मैंने हर चीज लिखा हुआ है, कि batting friendly pitches पर एक या दो batsman बड़े scores बना सकते हैं, जिसमें एक century या 70-80 से ज़्यादा score हो सकता है, किसी एक batsman का, होता है बैटिंग इसा होता है, तो ऐसा कब होता है, ये batting पीच के उपर होता है, आई बात समझ में, जब आपको इतना पता चल जाए कि जो पीच है, वो batting है, तो आपको वहाँ से, अपने इमाजिनेशन से, अपने इस तरीके से, जो मैंने बताया है, तो आपको team जो है, वो ready करना है, example के तोर पर समझते हैं, an opening partnership 120+, यानि कि 120 से ज़्यादा जो run है, वो partnership में बन गया है, और a single batsman scoring 100+, in 60 balls, यानि कि कोई एक जिसे ट्राइवी सेट जैसा batsman हो गया, कई बैर ऐसा भी देखने को मिला है, कि ये सस्वी जैश्वाल और अगर रोही सर्मा आगे batting करने, तो पता चलता ह है कि 6 over में 70-80 run बन गए, वहाँ पर कोई एक out हुआ, तो दूसरा जो है उसको accelerate करके आगे बढ़ता है, और फिर वो 50-60 ball में 100 run भी cross कर जाता है, जनरली ये सारी चीज़े जो हमें IPL में भी देखने को मिलता है, तो ये जो condition है, एक होता है, ठीक है, जब batting wicket पर match होता है, अब समझते हैं कि क्या है, अब देखें aggressive start, अब next pattern को समझते हैं, next pattern क्या हो सकता है, next pattern, एक तो मैंने आपको बता दिया, अब दूसरा pattern, aggressive start, ठीक है, with wickets falling, यानि कि जो score होगा, batting होगा, बहुत तेजी से run मरेगे, चोके छके की शुरुआत सुरू से ही power play में ही हो जाएग ये एक condition जो होता है, यानि कि कभी-कभी teams जो है aggressive start लेने की कोशिश करती है, लेकिन risk के कारण wickets गिर सकते हैं, इस case में despite losing every wickets, teams scoring rate maintain करने की कोशिश करती है, यानि कि अब समझिएगा कि मैं आपको क्या कहने वाला हूँ, मैं ये कह रहा हूँ कि हो सकता है, example के तोर पे समझिए कि 80 run पर 3 wicket गिरा मतलब हुआ 9 over में, और ये चीज़े भी batting wicket पर भी हो जाता है, कई बार गलट shots खेल के batsmen, अच्छे batsmen, power play के batsmen, opener batsmen, one down के batsmen, जल्दी out हो जाते हैं, यानि कि फास्टों खेलते हैं, यानि कि 9 over में 80 run बना दिया, समझ रहो, 9 over में 80 run बना दिया, लेकिन 3 wicket गिरे, उस case में क्या होगा, हो सकता है कि top 3 batsmen, कोई 25 run पर, कोई 18 run पर, कोई 20 run पर, कोई 30 run पर, out हो जाए, most probably यही होता है, कि उस case में top 3 में से कोई एक ही dream team में आता है, या फिर 3 में से कोई नहीं आता, लेकिन, उस case में आपको top 4 और 5 नंबर के जो batsmen है, वो अच्छे खासे चल सकते हैं, तो यह एक आपको condition समझना है, कि ऐसा भी हो सकता है, कि aggressive start हो, और wicket जो है, वो तेजी से गिरता चला जाए, यानि कि top 3 wicket जो है, वो power play में, यानि कि starting के 10 over के अंदर गिर जाए, लेकिन score जो है, व आपको अच्छा खेलेंगे, तो उस condition में आपको क्या होगा, उस case में क्या होगा, 1, 2, 3, 4 और 5, हो सकता है, यह अच्छा ना खेले, हो सकता है, यह अच्छा ना खेले, लेकिन यह जो batsmen है, यह बहुत ही तगड़ा खेलकर जा सकते हैं, और उस condition में आपको उसी तरीके से batsmen को अपने team में pick करना है I hope आपको समझ में आ गया होगा नहीं आएगा आप मुझे बता देना मैं आपको बाकी की चीजे भी समझाऊंगा ठीक है अब देखते हैं अगला क्या होगा consistent high run rate throughout ठीक है यानि कि balanced scoring balanced scoring देखे हो समझना बात कुछ matches में टीम पूरी innings में consistent run rate maintain करती है without losing too many wickets यानि कि जो है कई बार ऐसा देखने को मिला है कि batting wicket पर भी batsman जो है वो captain और vice captain fantasy में नहीं बनते यानि कि जो average है वो maintain करके रखते हैं यानि कि example के तोर पे देखिए example के तोर पे पहले 6 अभर में 50 run बना कोई wicket नहीं गिरा फिर अगले 12 over तक 100 run बने और 2 wicket गिरे फिर 180 run बना 4 wicket गिरे और 20 over complete हो गया इस तरीके से example पे अब आपको यहां से यह चीच clear हो गया होगा कि आपको किस किस condition में batsman को रखना होगा ठीके आप समझ गए फिर से बता रहा हूँ कि मानलेजे पहले 6 over में दोनों opener आए और 50 run बना कर गए wicket नहीं गिरा फिर उसके बाद अगले 12 over में 100 run बने और 2 wicket गिरा और फिर 180 run बना 4 wicket गिरा और इसका मतलब इतना है जाहिर सी है कि आपको number 1, number 2, number 3, number 4 के batsman top 4 batsman जो है consistence performance करके दे रहे हैं यह चारो dream team में आएंगे clearly बात समझ में आ गई ठीके अगर consistency होगा throughout balance एक तरीके से score बनते चला जाता है उस case में top 3, top 4 batsman जो है वो dream team में आते हैं आपने भी देखा होगा कि कोई 28 run बना दिया, कोई 32 run बना दिया, ठीके कोई 36 run बना दिया, last वाला जो है 40, 45, 45 run बना दिया, तो इस तरीके से चीजे जो है होती है batting pitch पर, अब समझते हैं collapse, collapse after a strong start, ये भी condition होता है कई बार ऐसा देखने को मिलता है batting wicket के उपर, कि start जो है वो तेजी से तो हुआ, बहुत तेजी से start हुआ, लेकिन suddenly team collapse कर जाती है तीके, वो कैसे, तो देखें कभी-कभी एक strong start के बाद भी team collapse कर सकती है, particularly date overs में, aggressive batting के चक्कर में ठीके, clearly मैंने आपको हिंदी में सारी चीजे लिखा हुआ है, ताकि आपको समझ में आ जाए, अब example के तोर पे समझते हैं, कि 100 run जो बना, एक wicket पर 10 over में, यानि कि 10 over में जो team है, वो 100 run बना दी यहां से लोगों को यह लगता है, कि भाई, एक wicket गिरा है, 10 over complete हो गए है, 100 run बन गए है, मतलब कि आज score जो है, वो 200 run जाएगा, 190 run जा सकता है, 180 run जा सकता है, 100-200 par भी जा सकता है, बिल्कुल highly confident चीजे होती है, लेकिन suddenly क्या देखते हैं हम लो, कि but endings at 157, यानि कि only 50 run बनाने में, इनके 6 wicket जो है, वो down होगे, यानि कि due to a collapsed in the last few overs, last के 16-20 over के बीच में, ऐसा भी हो सकता है, कि 12-20 over के बीच में, 5-6 wicket गिर गे, या यह भी हो सकता है, कि यह 7 wicket ना गिर के, all out भी team हो सकती है, और 150 पर all out हो गई, सोचिए, इस तरीके से भी चीजे होती है, और अगर इ नमबर 3, इन में से किसी 2 को, या तो नमबर 1, नमबर 2 को ले लिया, तीनों को ले लो, सिफ इन 3 batsmen को लो, और किसी भी batsmen को ना लो, क्योंकि बाकी 10 run, 15 run, 20 run, या 8 run, 0 ball, 0 run, उनस पे out होते चले जाते हैं, और उस case में, जो आपको सबसे ज़्यादा विकेट लेता है, वो ल सकते हैं, तो ये एक भी condition होता है, बैटिंग विकेट के उपर, कि टीम जो है, बहुत तेजी से खेलते हुए भी, strong start करते हुए भी, collapse कर जाती है, highest 10 उभर में होने के बाद भी, इनका जो final figure होता है, वो बहुत low रह जाता है, ठीक है, ये आप समझगे होंगे, अब आगे ब जाता है, बैटिंग विकेट पर, मतलब क्या है, कि chasing team, pitch के conducive condition, यानि pitch के अनुसार, pitch के according, जो pitch के behavior को देखते हुए, ठीक है, conditions का फायदा उठाकर, पूरा time, strategic तरीके से run chase कर सकती है, मतलब कि example के तोर पे, ये क्या है, chasing pattern है, यानि कि controlled chase, यानि कि team जब second inning में, बैटिंग व कि पचास run बना दिया, 6 over में, विकेट नहीं गिरा, ठीक है, इसको बोलते है, chasing को pattern, ये सारे के सारी strategy है, ये बनाते है, coaches और team के captain, कि किस तरीके से pattern पर हमें chase करना है, कब accelerate करना है, कब थोड़ा सा strike rotate करना है, ये सारी चीजे पहले से run के according, या match सुरू होने से पहले fix हो जा करती है, ठीक है, अब क्या होगा, 6 over में 50 run बने, और 12 over में 110 run बने, 2 wicket पर, and winning with 183 in 19 overs, आप देख लिया, मतलब कि पहले 6 over में 50 run बना दिया, फिर अगले 12 over में 110 run बना दिया, और pattern क्या रखा, winning कर लिए, भई, 180 run, मांग लो, 180 run किसी team ने बनाया है, batting first करते हुए, ये होता है, chasing control, और ये भी batting wicket पर ही संभव है, और कहीं संभव नहीं हो पाता, समझगे, इसके बाद क्या होता है, explosive finish, ठीक है, explosive finish, क्या होगा, अगर target हाई है, समझना बात को, अगर target हाई है, तो chasing team, slow start के बाद, last के overs में accelerate करती है, याद रखेगा, last के over में accelerate कर सकती है, example के त किसका pattern है, धोनी का, मेहंदर सिंग, धोनी का pattern है, chasing का, कि वो क्या करते हैं, कि धीरे-धीरे match को end over तक लेकर खिच के जाते हैं, start भले ही slow रहता है, धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे, लेकिन, आप समझना क्या बोल रहा हूँ, last के overs में accelerate कर सकती है, यानि की example, needing 60 runs in last five over, ऐसा होता है कि पांच over में, यानि 30 ball में, 60 run चाहिए होता है, ठीक है, लेकिन, आपको क्या पता चलता है, कि successfully chasing, यानि कि successfully जो team है, वो chase कर ली, इसको बोलते हैं, explosive, ठीक है, finish, और ये किसका तरीका है, महंदर सिंग, धोनी का, मही भाई का, तो ये एक, जो chasing pattern है, ये भी batting bicket पर ही अपनाया जाता है, और ऐसे भी matches होते हैं, मैं जो कुछ भी बता रहा हूँ, वो match के conditions बता रहा हूँ, कि इस तरीके से matches होते हैं, उस तरीके से आपको team prepare करना पड़ेगा, I hope आपको ये बात समझ में आ गई होगी, अब हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, आगे की बातों को समझते हैं, target setting strategies, ठीके, target setting strategies, ये क्या होता है, कि जब कोई team toss जीतती है, ठीके, और batting करती है, batting first करती है, वो तब, जब batting bicket पर match हो रहा हो, तो वहाँ पर एक strategy होता है, target setting strategies, ये पहले ही tie हो जाता है, यानि कि setting of par score, आपने देखा होगा, कई बैट जीत कर, captain बोलता है, कि हम देख रहे हैं, मतलब, इतने run, देख रहे हैं, जिससे कि हम लोग defend कर ले, देखिए, batting first वाली team, pitch conditions को, समझेगा, देखिए, important क्या है, pitch conditions, pitch conditions को, मद्दे नजर रखते हुए, par score set करने की कोशिच करेगी, जो उन्हें लगता है, कि वो क्या defend करने के ला करने वाली team, pitch की conditions को, मद्दे नजर रखते हुए, par score set करने की कोशिच करेगी, जो की defend करने के लायक, उन्हें लगता है, example के तोर पे, कि scoring 180 to 90, उनका target हो जाता है, कि भाई, हमें 180 से 190 run बनाना है, considering, देखिएगा, समझेगा इस बात को, यहां पर बहुत अच्छा point है, considering the pitch nature and the opposition strength, यानि की सामने वाले में team में कितनी ताकत है, और pitch का behavior कैसा है, मान लेते हैं कि ऐसा भी batting friendly pitchage होता है, कि पहले inning में बैटिंग अच्छे तरीके से होते हैं, धरधर stroke लगते हैं, लेकिन जैसे ही team second inning में आती है, तो team जो है, वो starting में तो अच्छा खेलती है, वही condition, कि end को अबर आते आते वो लोग देर सोरन पर धेर हो गया, तो slow wicket, यानि कि धीरी धीरे जो wicket slow होते हैं, उस मतलब pitches ऐसे भी होते हैं, बैटिंग pitches, जिस पर starting में रन अच्छे खासे लगते हैं, लेकिन जैसे जैसे match ongoing चलते जाता है, pitch slow होते जाता है, stroke नहीं लग पाता है, जिसके वज़र से, जो है, target setting strategy का इस्तमाल किया जाता है, coaches और captain के, मद्दे नजर, मतलब captain के, ठीके, तो अब हमारे पास ये चीज़े आप समझ गये होंगे, कि scoring 180-90 का, considering the pitches nature and the position strength, उनको पता होता है, कि सामने वाली टीम में कितनी ताकत है, उनके अगर हम openers को उखाड फे जाएगी, या फिर वो ये सोचते हैं, कि देखो, power play में हम किसी भी तरीके से खीचे, middle order में इनको दबा कर रखेंगे, क्योंकि इनके power play के जो batsman है, strong है, middle order कमजोर कड़ी उनको दिखाई देती है, उस case में भी ये system apply किया जाता है, ठीक है, अब इसका conclusion क्या है, conclusion क्या है, conclusion मैंने लिखा कि एक batting friendly पीचे-पीच पर, T20 matches में scoring patterns कई तरह का हो सकता है, मैंने ये कुछ तरीका ऐसा बताया, जो normally, 80% case में, 90% case में ऐसे ही matches होते हैं, और इस तरीके से मैंने आपको जो कुछ भी समझाया, ये आपको, अभी मैं बहुत सारी चीजे, videos बनाने व करना है, fantasy cricket को अपना career बनाना है, आप चाहते हैं किसी अच्छा खासा पैसा कमाएं, या फिर आप चाहते हो कि हमेशा profit में रहें, तो आपकी इन चीजों को सीखना पड़ेगा, ठीक है, लेकिन high scoring और aggressive batting typically, क्या होता है, aggressive batting typically common होती है, मतलब समझ में आ रहा है, यानि कि batting w cricket पर high scoring और aggressive batting typically common होती है, मतलब कि हर टीम ये strategy अपनाती है, लेकिन team की strategies और match situation के हिसाब से ये patterns change हो सकते हैं, हो सकता है बीच में बारिश आ जाए, कुछ भी हो सकता है, match के situations के according ये pattern ये change हो सकते हैं, मैं अभी भी कह रहा हूँ, ठीक है, लेकिन overall एक entertaining और run से भरा match देखने को मिलता है, जिसमें चोके चक्के की भरपूर बारिश होती है, तो दोस्तों ये रहा सारा अगर batting pitch, batting pitch कई दरग होते हैं, लेकिन normally batting wicket पर इस तरीके से matches होते हैं, जो जो मैंने आपको conclusion बताया, अब हम यहाँ पर अगले वीडियो में ये बताने की कोशिश करेंगे, कि batting bicket पर, जब bicket batting हो, batting pitch हो, तो वहाँ पर किस type के batsman जो है कब-कब condition में अच्छे खेलते हैं, वो कौन-कौन से किस type के batsman है, वो वहाँ पर सरवाधिक आपको अच्छे points देंगे, या captain बनने के लाइक होते हैं, या कुछ ऐसे batsman भी होंगे, जो आपको dream team में आने के विराट कोली जैसे batsman, ठीक है, कुछ होते हैं, जो power play का भरपूर फायदा उठाते हैं, जैसन रोय हो गया, ट्राविस हेड हो गया, रोहिट सर्मा हो गया, तो इस तरीके के जो player है, ये batting bicket पर किस तरीके से खेलते हैं, सारी की सारा मैं आपको पूरा का पूरा किताब ले होगा, सब कुछ आप मुझे comment करके जरूर बताईएगा, मिलते हैं फिर next video में, तब तक के लिए, जैसे हैं